आपको जो लोग मेरे साथ हैं बोज़शता कुछ हरसे उनका मालूंग होगा एक प्रोजेक्ट का हमने जिकर कहता है जो कि रश्य के प्रोजेक्ट था और सम्हाव मारकेट इस तरह ही डिप में थी मारकेट इतनी खराब थी कि उसके प्रकाम करना छोड़ दी और यही फैसले कि है कि जो हमारे पास प्रोजेक्ट से पर फोकस किया जाए और उन्हीं को देखा जाए और अगर कोई बहुत और उस वक्त का जो स्टूशिशन उसके लासस में मिस कर दिया मेटा हैश ने क्लेम किया कि यह लॉक्चैन फोर लेटिस टेक्नॉलजी यह जिटेज बैटर देन बिटकोईन देन एथीरियं दन ईयोएस और इन्होंने अपना टैसनेट पी दिया और अपना उन्होंने जो प लॉफ अप्स्टेक के साथ काम करें यह लोग इसके अंदर है क्या थोड़ा साथ प्रिव्यू उसकी वेबसाइट के पर जाकर देख लेते हैं और इसमें से बेसिकली हमें हासल क्या हो सकता है हमने इसमें से करना क्या है जो वाटसाब गृप के अंदर हमने डिसक्शन भी क हैं तरही हम कैसे मां निके नई शकल है नई फार्म आफ मां इन गर फोर्जी इसके साथ हम कैसे कुछ इंसेंटिव कि गेंड कुछ इंकम हासल कर सकते हैं उसके पर बात होगी परहे लेगे लेवकर रुन डाउन वस यूबसाइट और लिग्ट है के अटनों आफिकली तरश META HASH कारे हैं कि बिसकीली META HASH है क्या कौन सी चार चीज़ हैं इसके रहे हैं पहले चीज़ तो कहरे हैं ट्रांसचेन, META APPS, META GATE है और META HASH COIN सब्सक्राइब एक नहीं किसम के इन थोड़ी से बितरी करती है लेंविज बहुत सरी सपोर्ट करें इसके दर इंक्लूडिंग सी लेंविज है सी प्लास पस है पीएच पीए सॉलिटी है और अधर लेंविज इस सपोर्ट करता है इनका कॉंट्राक्ट प्रेसे ने जो के फासेस एंड मोस्ट सिक्यूर ब्लॉक्चेन अभी तक कहा जा रहा है कि अंदर फॉक्तार है कि 100,000 ट्रांजेक्श सब्सक्राइब करें अब यह सब कैसे अचीव कर लिया है डिटेल वाइपेपर हैं डिटेल बहुत सारी दियूंए इन सब को देख सकते हैं को जाकर पड़ा रा सकता है कि अब आज वीडियो का यह नहीं है कि मैं आई शो का रिभी कर रहा हूं प्रजेक्ट आ चुका हुआ अब 0.039 की प्राइस पर यह आई सियो मारकेट में शदीद मंदी के अहलत में मारकेट में आया था और इसकाथ पॉइंट इडि जीरो अगर हम इसको कोई मारकेट का आप में जाके देख लें इसकी पोजिशन इसको क्या है अब देख सकते हैं कि प्रफॉर्म कैसा का रहा MCH के नाम से इसका कोड है पॉइंट 039 पर आया था और इतनी शदीद मारकेट के बावजुद इसको अगर आप देखिए यह लाँच हुआ था पॉइंट 027 पर लाँच हुआ था तुरी नानुवा अगल कहता और आज देखिए इसको टाइम कितना हुआ यह मारकेट में आ यह 101 से जाधा लोगों को दे चुका हुआ है डबल से जाधा है कर चुका हुआ है इसके अंदर जो सबसे चीज़ अच्छी चीज जो आँखों में नदर आई वह यह थी अभी भी प्राइस ज्यादा नहीं है 088 पैसे प्राइस बनती है इस लोग्यों के अंदर आ जाए तो यह था कि वैप्सेट देख लें वैप्सेट कैसी है बहुत डिटेल में दी हुए अडवांटेज वो बता रहे है यहां पर नंका पैसे थो भी आवा कि जो बिट कॉइन है उसका जो है ट्रांजक्शन प्रूबल ताम वो मिनिमम अप्रक्समेटल टैन मिनिट्स है और ट्रा यहां पर बता रहे हैं कि त्री सेकंड्स 500,000,000,000,000,000 ट्रांजक्शन पर सेकंड और एक इसके बिट सबसे इची जो चीज में नजरा है थी वह यह थी कह हुँ आपको दिखा देता हूं नेस्ट इनरेशन नेट्वक बेस्टन पो ब्लक्शन पो टेक्नलोजी पर शेरिंग आपको दिखानी थी मैं पड़के गया था अभी एनिवेस मैं आपको बिजहन में आपके बारत दिखा दूँगा एडवाजर्स कंसल्टन्स के एक लंबी लाइन इसके अंदर है बहुत बड़े-बड़े लोग है जाने पैचाने नामी ग्रामी लोग है टीम में इसकी डिटेल में इनके आपको प्रफाइल मिल जाएं के लिंक्टन के ओपर जो अपनी फिल्ट के अंदर बहुत एक्सपर्ट है लोग है इसमन्स मैं आपको कहा कि डिवलप्मेंट टीम इसके अपनी टीम एडवाइजर्स बहुत अच्छे हैं मीडिया के उपर इसके बहुत सार आपको मिल जाते हैंак कांटेक्ट हैस के अंदर में पूरिया जिए जो बहुत टैक्निकली आपको इंके जवाब देते हैं आचा, जो लोग वीडियो लेख रहे हो जानते हों कि माइनिंग उनके लिए निया लपस नहीं है और माइनिंग को बिल्कुल समझते हों कि लेकिन दुवारा से फ़ड़ा से प्रणी को याद करवाने के लिए है क्या कि मार्किट में आया तो कुछ नमबर और कोईने के लिए और एक लाज कॉंटिटी देवर लेफ्ट असाइड जो के बाद में मार्किट में आने थे वो market में कैसे आने थे जिस वक्ती एक transaction तेक प्रिस करती थी A से B तक अगर कोई transaction अगर होनी है तो उस transaction ने verify रहा था और उस transaction को verify करने के लिए बीच में miner थे जो अपना रोल अदा करते हैं miner जब transaction को verify कर लेता था तो उसको reward की शकल में नया bitcoin मिलता था यह वो ही bitcoin था जो पहले से site पर रहती है गयते जो reward की शकल में miner को मिलने थे और इसी के दरीए आइस्ता आइस्ता mining होती रही और bitcoin जो है वो market के अंदर और आता रहा अब इसके अंदर जो miner थे बहुत सारी hash power अपना hardware बहुत सारी बिचली internet और बहुत सारा कर्चा करना पड़ता था और हर transaction को verify करना होता था इसी दीगे के साथ आइस्ता आइस्ता जरसे रहे से नई buying होती रही डिचली transactions होती ही हर transaction के अगेंस्त निया bitcoin जार। होता रहा और होते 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 आज bitcoin की supplier कितनी जाज वाची किया है so this is basically how proof of work, proof of work है, वो कैसे काम करता है वो this linking के साथ काम करता है उसके बाद नया जमान आया जिसके अंदर proof of stake आया Proof of Stake क्या है उसको भी देख लेगते हैं Proof of Stake के में क्या हुआ एक नीची दाई कि हर शक्स इसके अंदर हिस्सादार बन सकता है माइनिंग के अंदर और उसको अपने जब भी कोई transaction होगी इस transaction है verify हमना है लेकिन उसकी verification की जरूरी है कि जो stake holders हैं जो अपने coin इन्वेस्ट करते हैं network उन में से किसी एक को यू समझी है कि इसान democracy होती है और voting के जरी select करेंगी कौन-कौन सा stake holder है वो इस नई money के अंदर शामिल हो सकता है वो इसको select करते हैं अब जतने ज़्यादा coin आपने staking पे डाले होंगे कि उतने जारे chances होते हैं आपके win करने के और जैसे को टाले होती है आपके left वाला और आपके right वाला node मिलके इस transaction को verify करते हैं जब transaction verify हो जाती है तो आपको बदले में reward मिलता है reward में आपको वही coin माइम होके generator के मिल जाते हैं यहां पर eight is और थी proof of stake के अंदर कि अगर कोई गल्थ transaction verify होती है तो उसी लहाद से आपको penalty भी पड़ती है और आपके कुछ stake में पढ़े होई को minus भी हो जाते हैं chances बहुत काम होते हैं wrong transaction के system इस पर कहा है लेकिन उन्हें penalty भी रखी हुई है अगर किसी stage के उपर गड़ हो जाए तो जो stake holder है उनको penalty भी पड़े अब इसके अंदर जितने ज़्यादव कोई आपके पास होंगे staking के अंदर किसी पे system के अंदर जिसमें आप staking कर रहे हैं उतने ज़्यादा chances आपके हैं कि आपको network select कर लेगा और आप जो है अपनी जो मानिंग पूल है उसका हिसा बन सकते हैं तीसरे एकसा जो आता है जो नया लेकिया आया वो लेकिया है multi proof of stake multi proof of stake किया है उसको भी देख लेते हैं अब MetaHash ने क्या किया Proof of stake के अंदर network किसी एक को select करेगा to become part of the node or network to do the mining multi proof of stake के अंदर किया हुआ कि कोई भी शक्स शामिल हो सकता है voting नहीं होगी हर बंदा इसके अंदर शामिल हो सकता है उसके लिए तीन चरायत है उसको इन तीन कैटेगरिजम किसी एक कैटेगरी के अंदर उसको होना है नहीं है और वो इसमानी का इस्सा बन सकता है अब इसके अंदर क्या है कि जो लोग भी शामिलों होना चाते हैं बॉग जेन्रेड करना जाते हैं वो इसका हिस्सा बन सकते हैं भॉग जेन्रेड के लिए तीन जेधे अनध रिभॉबyse अगर आप बॉल करते हैं तो आप लॉक्यानरेट करते हैं जो पहली कटिगरी है वह है कॉइंट ओनर है और आप एक्टिव बॉलिट होड़र है पींच रहें नेपक सर्वर होगा कि नथ ऐर कि आयाया है अब इन तीनों के शराज क्या है एक्टे वॉल्टक उसको हिंटिक इनिणर करेंगेी जिसके पास Pitts minimum 100 MetaHash Coin हो जिस wallet के अंदर minimum 100 MetaHash Coin है उसको active wallet consider के जाएगा और जब log generate होगा तो आप 10% उस income में से जो reward generate हुआ है उसमें से claim कर सकते हैं अगर आप network server setup कर लेते हैं तो फिर आप 40% claim कर सकते हैं और अगर आप MetaHash owner हैं तो 50% income आपकी होगी इस तरीके के साथ 100% जो distribution है वो complete हो जाती है अब MetaHash owner कौन से यह तो होगे जो node setup कर रहे हैं जो पुरा system लगा रहे हैं और नोड के साथ जो काम करें investment के साथ और technical knowledge कर रहे हैं हमारे लिए यह इसा बनता है कि हम आम आदमी जो है वह active wallet के जरीए quantity अपनी बढ़ा कर सकता है बढ़ा के उसके लहाद से 10% जो है वह income हाथ ही का सकता अगर आप खाली 100 कोई रखते हैं तो 10% के लहाद से आपको आगा अगर आप 1000 कोई रखते हैं तो 10% के लहाद से आपकी जो income में बशाद हो ज़गी है अब इसकली owners को हम से है उसको भी देख लेते हैं जिस वक्त मैंटा हैश लांच हुआ था आइस्यों की शकल में बना गया था तो उस वक्त उन्होंने दो इस्वों में डिवाइड किया था अपने कॉइंस को जो कॉइन उन्हें जनरेट करना थे 30% कॉइंस होते वह चले गए थे आइस्यों में आईस्यों में से कुछ चले गये थे टीम के पास और कुछ चले गये थे इंवेस्टरेक्स के पास जो जबना है डिवाइस्यों में पार्टिसेट किया और थे पोस्तव अगा गया है जो 70% था इस इस 70% में से 50% उनने रख लिया कि रिवार्ट के लिए और जो इस 70% का बखाया 50% था वो उनने रख लिया तो यह होगे ओनर तो यह तो हम नहीं है कि यह तो बैसिकली जो सेटप डिजाइन के तो सब कुछ केता हो वाले हैं लेकिन जो 50% है रिवार्ट वाले हम उसमें से क्लेम कर सकते हैं और वो यह वाले हिसा बनता है तो यह तो यह स्मार्ट और न्यू कॉंसेप्ट जिसको यह मार्केट में लेकिया जिसके वज़ा से जो माइन है और जो ट्रडिशन स्टिकिंग है वह बहुत पीछे रह गई अब इसके लिए बैसिकली आपको मेटाहाश कोई आपकर पास और चाहिए मेटाहाश का वालट पास आना चाहिए और उस वालट पर जाके जो उन्होंने नई एक टर्म डिसाइड की है इसको कहा जाता है आप फोर्जिंग का हिसा बन सकते हैं and this is how आप अपने लिए इंकम जेनरिक कर सकते हैं आपने कोई के वैल्यू देख ली पॉइंट 027 से शिरू हुआ था जाना के साथ साथ इसकी प्राइस बढ़ती जा रही है रिबॉर्ड में आपको अगर कोई नहीं मिलता है तो कोई की वैल्यू गर बढ़ती जा रही है तो आपके वालट की वाल्यू बढ़ती जाएगी I hope ये बहुत सिंपल करके बहुत बेसिक करके एक वीडियो बनाईए ह I hope इससे कुछ clarity आपको आएगी कुछ समझ आपको आएगी और जो लोग बाय कर सकते हैं वो इसको definitely बाय करें इसका बॉलर डानलूट करें और फोर्जिंग का हिसा बने और अपनी income stream के अंदर इजाफा करें I hope अगर कुछसेंस अगर होंगे I'll try my best to entertain those persons in WhatsApp groups, group को join कीजएगा discussion का हिसा बनिएगा, खामोश बैठे रहने से कुछ हासल नहीं होगा, opportunities बहुत सारी है, technology बहुत advanced हो गई है, लोगों के पास बहुत सारे जरीये हैं, जहां से income generate कर रहे हैं, idea basically पैसा देता है, सही idea को pick कीजिए, जिस idea के अदर potential है, जिस idea के अदर चान है, उस idea के साथ हो अंटल नेक्स ताम, थैंक यू बर्मच, लांफ बस।